हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई यूट्यूब चैनल बॉंग ड्राइवर वित ब्रैंड नीव वीडियो और दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले आप सबको मेरे और मेरे फैमिली की तरफ से इद मुबारक तो दोस्तो आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो है आपका प एनुवल जो सर्विसिंग है वो होगा तो दोस्तो 2022 में टाटा नैनो का जो टास है ऑथोड़ाइस सर्विस टेसन है वहां पे अगर आप लोग गारी का जो सर्विसिंग है वो करने के लिए लेके जाएंगे तो कितना क्या खच्चा आने वाला है उसके उपर ये वीडियो ह होगा और क्या क्या काम होगा ये भी में डिटल्स में आप लोगो को दिखाऊंगा तो वीडियो में आन-तक जरूर बने रहे है दोस्तो और वीडियो को आच्छा लगा और टाटा नैनो आप लोगो प्यारा है तो जरूर इस चैनल को आप लोग सब्सकराइब कर लेजिए और वीडियो को like भी दीजिए और share भी कीजिए साथ में चैनल का जो घंटी है इसको भी दबा दीजिए ताके सबसे पहला notification आप लोगों को पास चल जाए तो दोस्तों जल्दी से सुरू करते हैं वीडियो on my count 3, 2, 1, let's do it Welcome friends to my channel Bound Trider तो दोस्तों रास्ते में छोटा सा एक व्लॉग करते हूँ चाटा नैनो के उपर बहुत दिन से कोई व्लॉगिंग नहीं आया है तो आप लोगों बहुत प्यार दिया मेरा चैनल को सपोर्ट भी किया है तो आप लोगों को लिए छोटा सा व्लॉग होगा तो बहुत ही छोटा सा डिस्टेंस है मेरे घर से जो मेरा नियरेस टास है वो है चार किलोमेटर के अंदर तो जन्री सी पहुंच जाओंगा तो अलाकि अभी मैं फिनाल जो नैसनल हाईवे 6 है उसके उपर ही हूँ मैंन हों यह से जादा दूर नहीं है ठेलोकि जो लाइवे टरब के जो रास्ता है ये सीधा कलकता जाता है हुणाय एक्सपैस के ऊपर से 7 गाची होके और यह जो ज़ेह पृंग के रास्ता है यह सीधा जाता है आप लोग टरो क करने में इस वाइफ दिली की तरह तो यह सामने जो फ्लाइओवर आप लोग को दिख रहा है यह सौलोप का फ्लाइओवर है तो इसको क्रोस करके आप लोगों को अगर टास्ट जाना है सौलोप किसी मोटोर तो सामने बाला जो ब्रीज है इसमें नहीं चलना है आपको बाए तरफ ले लेना है दिखाता हूँ सब्सक्राइब लोगों को अगर ब्रीज चार जाते हो तो ज्यादा घूम के आना पड़ेगा यहीं पर आपको लेट का इंडिकेटर देख है यहां से आपको बाएंग के रास्ता जो है यह इसको पकाल लेना होगा है यह है सौलोप टाटा मोटोर्स किसी मोटोर्स सड़ी पूंद यहीं मुझे गारी को सार्विसिंग करना है तो लेट लेले तब मैं यहां से आपको दोस्तों मैं पहुंच गया आप अब कर दोस्तों मैं पहुंच गया अब कर दोस्तों मैं फिलाल हूँ टाटा ओतुराइज साड़ी स्केशन के अंदर तो यहां पे थोड़ा नोइजी है यहां पे जैरेज में बहुत तरह काम कर रहे हैं जबिक आप देख पा रहे हैं तो जैसे सब्सक्राइज कॉस्तों मैंने मेरा गारी यह जो टाटा आटा ऑद है इसको लेखे यहां पे आया हूँ और मेरा जो मेकानीक्स था तुभ्रतव दां पास मैंने गया और जो जो मेरा काम करवाना है इस गारी के अंदल जाजी की पिजोर्डिक जो काम होता है जो फिल्टर श्रीम्च जायसे कुछ काम यहां पर होगा तो इसका एक एस्टिमेट उन्होंने गया है तो दोस्तों अब लोग देख पारे स्कीन पर यह जो है यह एक जॉब सीट है तो इसमें जो सुब्वतोदा था उन्होंने एक एस्टीमेशन दिया है तो मेरा जो गारी का काम होने वाला है वो है यहाँ पे जो रेगुलर सर्विसिंग होता है जैसे कि आपका इंजिन ओयल चेंज और फुल फिल्टर ओयल फिल्टर यह सब चेंज होगा और बाकी सब जो इंस्पेक्शन होगा ब्रेक लाज पैड इसका जो एस्टीमेशन है यह है 2900 के आसपास तो दोस्तों सुरू हो गया है मेरा गारी का सर्विसिंग की काम तो जो दादा सर्विसिंग कर रहे है उसका नाम है पॉलासदा तो भाई ने अभी मेरा जो गारी है उसक चारो चक्का को निकल रहे है उसके अंदर जो ड्राम सेट अफ है उसको इंस्पेक्श करेंगे और उसको क्लीनिंग भी करेंगे और उसके अंदर जो ब्रेक सु होता है उसको भी इंस्पेक्श करेंगे अभी तो आईए देखते हैं आगे चलके क्या क्या होता है अभी दादा ने हैमर से इसको हीट करके जो सामने का चक्का है उसके जो ड्राम से टाव है उसको निकल रही है और उसके बाद उसका भी जो ब्रेक्स हो है उसको क्लीनिंग करेंगे तो आभी जो पूराना इंजिन ओयल है उसको रिजर्वर से निकल रहे है यह ओयल को रिप्लेस करके इसके जागा में जो नया ओयल है इसको डालेंगे तो यह जो रिजर्वर है यह बिल्कुल अब का गारी का पीछे होता है तो मैं दिखाऊंगा आप लोगों को देखिए और अभी देख पाँ है आप लोग जो इंजिन ओयल का क्वालिती है बिल्कुल सर्च चुके है और ब्लैक जो कलर है वो आ चुका है और इसका जो फिसको सिटी है यह भी बिल्कुल खतम हो चुका है तो तो इसको तो रिप्लेस करना इंपड़ेगा एक्श्यूल में मेरा रिप्लेस्मेंट में थोड़ा देर भी हो चुका है तो अभी आप लोग ये जो फ्रॉंट का जो हुईल है इसका जो ब्रेक्स हुए ये देख पारे स्कीन पे तो ये हाली में मैंने चेंज किया था तो ये अभी 90% के अराउंड है ब्रेक्सु और ये जो पीछे का चक्क ये थोड़ा घिज गया है ये आप देख पारे ये एराउंड 60 to 50% के करीब है तो ठीक ठकी है मेरे ख्याल से तो दोस्तों आप लोग देख पारे ये जो कैप है ये जो इंजिन ओयल का रिजर्वर होता है इसका कैप तो ये कैप को निकल के आप लोग को जो रिजर्वर के अंदर इंजिन ओयल होता है उसको निकलना परेगा तो आभी भाईया ने जो काम कर रहे है ये है इसके अंदर एक ओयल फिल्टर होता है इंजिन ओयल का फिल्टर तो इस फिल्टर को निकल रही है उसको रिप्लेस करेंगे अभी निकल के उसको जाएगा में एक नया जो फि तो इसको भी भाया निकाल रहे है और फुल फिल्टर जो है वो फुल फिल्टर को रिप्लेस करके उसके जाएगा में एक नया फुल फिल्टर डाल रहे है अब है तो मोबिल सुपर का 15W40 ग्रेट का जो इंजिन ओयल है ये ओयल टाटा नेनो के अंदर भाईया ने डालने वाले हैं इसका जो MRP है ये है 810 रुपया अभी भाईया ने जो इंजिन ओयल का जो कैप है इसको निकाल के इसके अंदर धीमे धीमे करके जो इंजिन ओयल है ये पूरा डाल देंगे उसके बाद डीप स्टीक से चेक करना पड़ेगा कि ये साई गया की नहीं अगर थोड़ा कम ज्यादा होगा तो डीप स्टीक से आपको एज़स्ट करना पड़ेगा ठीक है तो भाईया ने डीप Kay yea water वैया ने जो इसका अंदर जो air filter होता है इसको निकल करेंगे कि उसका हाल कैशा है अगर उसका वह सारद्ड होगा क्वरारा तो उसको रिक्डश केरना पड़ेगा तो भाईयाने इसको चेक करके बोला कि यह अभी ठीक है तो इसको जास्ट क्लीन करके इसको फीर से भाईया ने इसके अंदर गारी के अंदर ढाल देंगे तो भाईया ने इंजिन एर फिल्टर जो है इसको क्लीन कर लिया तो अभी इसको ये कमपाट्मेंट के अंदर इसको डाल के इसको गारी के अंदर फीर से फीट करेंगे तो आभी जो देख पर है अब लोग भाईया ने गारी के कूलेंट चेंबर के अंदर कूलेंट डाल रहे है तो कूलेंट थोड़ा काम था उसको टॉप अप कर दिया और यह जो ब्रेक सू है इसको क्लीनिंग कर रहे है सेंट पेपर से और जो गारी का जो ड्राम है उसको भी स तो दोस्तो अभी टेखनिशियन ने गारी का जो काम चल रहे हैं उस जुआरं बताया कि गारी का जो क्लास है बहुत ही हार्ड हो चुका है और आपको प्लास का जो पूरा अपन भी है शेंग्स करना पड़ेगा तो मैं यह काम जो है कर लेता हूँ तो इसका डिज़नी में चार हाजर रुपिया का आने वाला है तो देखते ही क्या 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 साम होता है क्लास क्लास असेंबली चेंज करने के लिए आपको पहले जो गियार बॉक्स होता है उसको निकलना पड़ेगा उसको पहले जो हुल का जो एक्सल होता है तो उसको भी निकलना पड़ेगा तो इसको निकल के जो गीयर बॉक्स आब लोग देख पारे स्कीन के अंदर इसको निकल लिया भाईयाने अभी यह जो स्कीन पर देख रहा है यह है क्लाच प्लेट तो इसको भी निकल रहे अभी एक एक करके स्कूरू को निकल के तो आब लोग को दिखाता हो क्लाच प्लेट कैस इसका कंडिशन कैसे मैंने अब लोग को दिखाऊंगा भी अब है कि अब है कि यह देखिए यह जो पुराना क्लाच प्लेट था इसका हाल एक बद दिखिए यह 80% के करीब घिज गया है तो इसको रिप्लेश करना पड़ेगा और रिप्लेश करके जो डालने वाला है वो है यह प्लेट यह है नया प्लेट अब लोग इसको भी एक बद देख लीजिए यह बिल्कुल 100% है तो इसको भी एक बद देख लीजिए तो आभी यह गियरबक स्थे अंदर भाया ने डाल दिया इसको अभी एक और प्रॉब्लेम आया है तो यह देख पा रही यह लेट का जो पीछे का चक्का है लेट साइट का इसका जो एक्सेल है यह बेलो बिल्कुल तूच चुका है बिल्कुल ख़राब हो चुका है तो य ये जो बेलो है इसको भी मैं रिप्लेस खर दूँंगा देख पड़े है इसके अंदर से जो watches होता है जो बिलकुल निकल गया है और भीよろ का जो रवार है बिलकुल भी तूट चुक है तो इसको फूल रिप्लेस करें कर दूँंगा मैं इसका कॉस्ट सारे 400 के आसपास आने बाला है ज्यादा तो नहीं इसलिए इसको रिप्लेस कर दूंगा तो आभी भाईया जो काम कर रहे ही यह है जो क्लाच केबल होता है इसको निकल रहे है अंदर से तो क्लाच केबल को निकल के क्लाच केबल जो होता है वो सारे 500 के आसपास आता है तो उसको भी भाईया ने रिप्लेस कर देंगे, क्योंकि जो क्लाच पैडल है, ये बहुत ही हट हो चुका है, मेरा दारी का, तो इसको रिप्लेस करने पे क्लाच पैडल जो है, वो बहुत ही लाइट हो जाएगा, हलो दोस्तों अभी बाजरेच है तो अभी जाके मेरा जो काम था वो कंप्लिट हुआ है तो कंप्लिट तो मतलब नहीं हुआ है फुरा काम अभी बाकी है तो जितना काम था एक्चुल में उससे जादा काम निकल के आया है तो उलमें से एक होलरी का मेरा जो किलाच का पैड़ कलाच केबिल होता है भी क्लाच केबिल के था-id हो गया था क्लाच लिवर तो इसका रिगडिंग पूरा क्लाच का जो आसिमबली है उओ चेंज करना पाड़ा तो इसका ехणका खच्चा है केबिल लेके क्लाज केबिल लेके यह करीबन 4,000 रूपिया का है तो अभी के लिए जो काम हुआ है जो नर्मल सर्विसिंग होता है वह ही हुआ है और जो लिए वह चेंज हुआ है तो दोस्तों फाइनली साथ बच चुके है और अभी जाके मेरा जो गारी है अभी डेलिवेरी हुआ है मेरे को गारी में जो पिरियोडिकल सर्विसिंग हुआ है उसके बाद गारी बहुत स्मूथ हो गया है और क्लाज भी बहुत ही लाइट हो गया है क्योंकि क्लाज का जो एसेंबली है पूरा चेंज हुआ है तो फिर गारी चलाने में बहुत ही मज़ा आ रहे है और तो गाड़ी में कोई प्रॉब्लेम नहीं था तो चलिए जलते घर पे और घर पे जाके फाइनल जो बिल हुआ है अब लोग को साथ सेयर करता हूँ ठीक है दोस्तों तो दोस्तों फाइनल ही मैं घर आ चुका हूँ और टाइम है आप लोग को साथ सेयर करने का फाइनल जो बिल है जल्दी से एक बार देखा देता हूँ अब लोग को तो दोस्तों यह है मेरा फाइनल बिल तो आप लोग देख सकते हो कि मैं जो फाइनल पेमेंट किया हूँ वो है 7083 का तो इसमें से क्या क्या काम हुआ है यह डिटेल्स है यहाँ पे जो इंजिन ओयल का जो चार्ज है यह 774 का फिल्टर पैक का जो चार्ज है 261 का कुलेंट का चार्ज लगा है दो सो बारा रुपया का पॉलिस पेपर यह क्या चीज है मुझे पता नहीं है इसका लगा है 25 रुपा का और यह जो क्लाज प्लेट क्लाज डिस्क का जो एसेंबली है इसका चार्ज हुआ है 1086 1076 का और उसके बाद यहां पे है क्लाज रिलीजिंग बियारिंग विद ग्रीच पाउज इसका चार्ज हुआ है 477 और क्लाज केबल का चार्ज आया है 516 कीट बूट यह क्या चीज है मुझे पता नहीं है इसका चार्ज लगा है 417 आया को यह क्या है मुझे पता नहीं है क्लोथ जो सर्विसिंग के दवारान लगा है वो है 70 रूपिय का क्लाज होबा यह जो लास्ट जो दो चीज है यह है बेसिकली लेवर चार्च एक तो क्लाज प्लेच चेंज करने का लेवर लगा है 218 रूपिया और यह जो मेजो सर्विसिंग था यह जो सब कुछ चेंज करने का इंजीन आएल और कुले यह सब का सर्विसिंग पढ़ा है 1475 तो फिर कुल मिला के लेवर और पार्च लेकर जो हुआ है वो है तो लिवर हुआ है मेरा 3252 और पार्स का जो इनवर्ज है वो है 3830 तो फिर सब कुछ जूर के जो फाइनल जो एमाउन मुझे पिए करना पड़ा वो है 7083 ओके दोस्तो तो दोस्तो अगर आब लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर वीडियो को एक लाइ और साथ में जो घंकी है इसको भी दावा देजिए ताके सब से पहले नोडिफिकेसन आप लोगों को मिल जाए और ये जो नीचे जो कितना भी सोसल लिंक आ रहे है तो ट्वीटर, फेस्बूक, इंस्टा का ये सब फोलो करने जिए तो दोस्तो आप लोग सूस्त रहे है फ झाल